आप सबको प्रणाम, मेरा नाम सोनी है और मैं एक एथलेट हूँ, सोनी के एलेक्ट्रोनिक्स जितने स्पीड में होते हैं ना, मैं उससे भी ज्यादा स्पीड में चलती हूँ आप सबको प्रणाम, मेरा नाम ध्वनी है, मतलब साउंड, ध्वनी जितनी तेजी से चाता है ना, मैं भी उतनी ही तेज दौरती हूँ, हाँ ये सोनी और ये ध्वनी सब मेरे रानी के नीचे ही है, नैशनल चैंपियन हूँ मैं, नैशनल चैंपियन मेरी शादी एक नारई से हो गई है, इसी वज़े से ये देश छोड़ कर जाना पड़ रहा है, और ये देश मेरे मेडल को इस देश से बाहर नहीं जाने देगा, वो इस देश के स्पोट्स का रूल है, इसलिए मैं ये सोच रही हूँ, कि ये मेडल इन दोनों में से मैं किस को दूँ, अरे ओ सोनी और ध्वनी, मेरे गले में मंगल सूतर पड़ गया है, इस वज़े से ये मेडल तुम लोगों के गले में आने वाला है, खुशिया मनाओ खुशिया, ये कहावत सुनी है, कि एक लड़की ने दूर ठंडा करने के लिए सीधे बकरे को ही ले जाकर फ् अरे, क्या पड़बडा रही है, और नहीं तो क्या, तु अपने ही मुझे अपना धिंडोरा क्यों पीट रही है, बात क्या है सीधे सीधे बताना, वैसे भी तुम दोनों तो सेकेंड पोजिशन में हो ना, इस मेडल को तुम दोनों में से किसी एक को ही मिलेगा, इसलिए मै मैं चाहती हूँ कि तुम दोनों के बीज एक कॉंपटीशन रखों, अगर मेरा प्रपोजल तुम दोनों को पसंद आया हो, तो बताओ, चीची, तु और मुझे प्रपोज करेगी, अरे, पागल, प्रपोज नहीं, प्रपोजल, डील के बारे में बोल रही हूँ मैं, कैसा तुम दोनों बाते करके, किसी अच्छे सी दिन एक रानिंग कॉंपटीशन लगा लो, वो कब लगाना है, वो तुम्हारी मर्जी, तुम दोनों में से जो भी कॉंपटीशन जीच जाएगा, ये मेडल उसी को मिल जाएगा, ठीक है? ठीक है, मुझे भी ठीक है रानी खुशी-खुशी विदेश्च ले जाती है कुछ दिनों बात, सोनी शादी के बाद पेट से होती है ध्वनी मोके का फाइदा उठाने के लिए, कॉंपटीशन के बारे में बात करने के लिए सोनी के घर पहुँचती है क्या बात है ध्वनी? इधर कैसे आना हुआ? हम लोग कहीं दुनों से बाते कर रहे हैं न, उस मेडल के लिए कॉंपटीशन के बारे में उस कॉंपटीशन को अभी रखे क्या? सोनी समझ जाती है कि ध्वनी को पता है कि वो प्रेगनेंट है और कॉंपटीशन से मना कर देगी इसलिए कॉंपटीशन के बारे में बात करने आई है तब सोनी का पती श्याम बोलता है अगर मेडल चला गया तो दूसरा मेडल हासिल कर सकते है लेकिन इस दोड़ने की वज़े से हमारे बच्चे को कुछ हो गया तो क्या करेंगे सोनी? सामसंग और सोनी जैसे हमारी जोडी को जब नोकिया जैसा बच्चा होने वाला है तो तुम्हें ऐसी कॉंपटेशन करने की क्या ज़रूरत है? मुझे मेरे पेट में बच्चे से ज्यादा मेरे गले में पढ़ने वाला मेडल ही ज्यादा ज़रूरू है अरे ओ ध्वनी, जगत तू बताएगी या मुझे बताना पड़ेगा? टाइम तू बताएगी या मैं बताऊंगी? कोई भी प्लेस हो, कोई भी टाइम हो, मैं रड़ी हूँ ठीक है, देख लेते हैं ऐसा बोलते होई ध्वनी वहाँ से चली जाती है ध्वनी के चले जाते ही, शाम एक मैजिकल वाच के बारे में सोनी से बताता है वो उसे बताता है कि उस वाच की मदद से इस कॉम्पटिशन को आराम जीता जा सकता है लेकिन सोनी को इस तरह धोका देकर जीतना पसंद नहीं होता हमारे पास दूसरा आप्शन नहीं है सोनी अगर तुम्हें ये competition जीतना है तो तुम्हें ये magical watch यूज़ करना ही होगा वो magical watch बहुत powerful था उसे अगर एक बार प्रेस किया जाए तो वो 10 सेकंड के लिए पूरी दुनिया को रोक लेता था इधर competition के दिन ध्वनी बहुत तेजी से दौड रही थी और वो पहले नंबर पर थी बेचारी सोनी प्रेगनेट होने की वज़े से धीरे धीरे दौड रही थी और उसी वक्त श्याम उस magical watch को यूज़ करता है एक शन के लिए पूरी दुनिया रुख जाती है और उसी वक्त सोनी ध्वनी को पार करते हुए विनिंग लाइन के पास पहुच जाती है 10 सेकंड होने के अंदर अंदर सोनी लाइन को पार कर जाती है ची मेरी जिन्दगी पर थू है वो प्रेगनेंट होते हुए भी मुझसे आगे निकल गई और सीटी बजाते हुए जीत गई इस तरह वो दुख ही होने लगी और इधर सोनी अपने पदी की तरफ देखते हुए पेट पर हाथ रग कर मुस्कराती रहती है ऐसे ही ग्यानवर्दक कहानियों के साथ हम फिर मिलेंगे